नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Haryana के मौसम अपडेट में। आपको बता दें, Haryana में गिर सकते हैं ओले। आज यहां पर आई है बड़ी अपडेट। इन क्षेत्रों में मौसम विभाग ने अलर्ट किया है जारी। Haryana में हो सकती है बारिश, आई है बड़ी अपडेट। जानेंगे Haryana ka Mausam का मिजाज, मौसम अपडेट। जानेंगे Haryana के ज़िलों का मौसम का हाल। अगर आप Haryana की मौसम जानकारी सबसे पहले पाना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। शुरू करते हैं वीडियो को। आपको बता दें, प्रदेश में कल से बदलेगा मौसम का मिजाज। 10 जनवरी तक बूंदाबांदी के आसार, साथ में ओलावृष्टि के भी आसार बने हैं। आपको बता दें, मौसम विशेषज्ञ डॉक्टर चंद्रमोहन ने बताया कि 8 जनवरी को एक पश्चिम विक्षोभ सक्रिय होगा। इसके असर से दक्षिणी पंजाब व उत्तरी राजस्थान पर एक दबाव का क्षेत्र बनेगा। इस विक्षोभ को अरब सागर से नमी मिलेगी। पहले इसका प्रभाव Haryana के पश्चिमी व दक्षिणी जिलों में देखने को मिलेगा। इसके बाद धीरे-धीरे यह प्रदेश के मध्य और फिर एनसीआर की तरफ बढ़ेगा। आपको बता दें, पश्चिमी विक्षोभ से गरज चमक के साथ बूंदाबांदी और एक दो स्थानों पर ओले भी गिर सकते हैं। इस दौरान दिन व रात के तापमान में 2 से 3 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी होगी, जिससे लोगों को हाड़ कपा देने वाली ठंड से कुछ राहत भी मिल सकती है। आपको बता दें, मगर पश्चिम विक्षोभ के गुजरने के बाद फिर से हवाओं की दिशा बदलकर उत्तरी हो जाएगी और प्रदेशवासियों को फिर से कड़ाके की ठंड का सामना करना पड़ेगा। वहीं आईएमडी ने 7 जनवरी के लिए घने कोहरे व ठंड को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। आपको बता दें, शनिवार को प्रदेश के औसत अधिकतम तापमान में मामूली बढ़ोतरी हुई और, और यह सामान्य से 4.7 डिग्री नीचे रहा है। इस दौरान जींद जिले में दिन का तापमान 10.9 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है, जो प्रदेश में सबसे कम रहा है। वहीं पंचकुला में सबसे ज़्यादा 15.1 डिग्री सेल्सियस रहा है। न्यूनतम तापमान की बात करें तो अंबाला की रात में यहाँ पर प्रदेश में सबसे ठंड रही है और यहाँ न्यूनतम तापमान 5.8 डिग्री सेल्सियस रहा है। यह है मौसम अपडेट। तो इस वीडियो में इतनी थी जानकारी। धन्यवाद।